दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे इंटरनेट कंप्यूटर के icp coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स करेंगे। करंटली कॉइन 13.2 USD पर ट्रेड कर रहा है। कल इसके प्राइस में अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, जहां पर 40-50% का मूव करके इस कॉइन ने 15.3 USD वाला लेवल ट्राई किया और हमने जो आपको कल वाले वीडियो में एग्जैक्टली लेवल बताए थे, एग्जैक्टली उस लेवल को इस कॉइन ने हिट करके फिर हमें डंप देखने को मिला। तो अभी इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे, कहाँ तक प्राइस जा सकती है, as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नजरें बना रख सकते हैं, और आज सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके, crypto queries, updated level, signal share किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 13.25 USD पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। 12.88 वाला लो अभी इस कॉइन ने बनाया और कल इस कॉइन ने नाइट के टाइम में 15.3 वाला लेवल ट्राई किया। और मैंने जो आपको वीडियो शेयर किया था कल, उसमें जो लेवल्स बताए थे एग्जैक्टली उस लेवल को हिट करके फिर डंप देखने को मिला। और जो सिनेरियो मैंने आपको कल वाले वीडियो में कंप्लीटली बताया था, जिन्होंने उस वीडियो को कंप्लीटली वॉच किया, सिनेरियो को सम, अच्छे से समझा कि डेली के अंदर कहाँ रेजिस्टेंस एरिया है, वीकली के अंदर पे क्या सिनेरियो है, कहाँ सपोर्ट है, कहाँ रेजिस्टेंस एरिया है, क्या सिचुएशन रहेगी, सारी चीज़ें मैंने आपको कट टू कट बताई थी और आपको चीज़ें समझ आई होगी। तो जिन्होंने क्विक एग्जिट करना था उनके टारगेट्स मैंने बताए थे, शॉर्ट टर्म में जो वेट कर सकते हैं उनके टारगेट बताए थे। क्विक टारगेट मैंने कल कल ये कॉइन 13.5 पे ने यहाँ ट्रेड कर रहा था, इन लेवल्स पर था। यहाँ से मैंने आपको बताया था कि ये कॉइन यहाँ से मूव करके और 15 USD को ट्राई करेगा, जहाँ पर 15.3 USD वाला जो लेवल है वो इस कॉइन को इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है और उस लेवल से ये कॉइन के रिजेक्शन के चांसेस रहेंगे और उस लेवल से ये कॉइन रिजेक्ट हुआ 15.3 वाले लेवल से। तो मैंने आपको टारगेट बताया था कि जो क्विक एग्जिट होना चाहते हैं, जिन्होंने यहाँ पर कहीं पर बाई कर लिया है 9 या 9.5 या 10 USD पर, या पहले से बाई किया हुआ लेकिन अभी एग्जिट करना चाहते हैं, उनके लिए क्विक टारगेट्स रहेंगे 15 USD वाला फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट रहेगा 16.5 वाला, जिसमें इस कॉइन के मैक्सिमम चांसेस है 15.3 USD वाले लेवल से या 15 USD से रिजेक्शन के। तो 70% पार्ट तो आप वहाँ, 60% पार्ट तो वहाँ सेल करेंगे, बाकी सेकंड टारगेट 16.5 का रहेगा। अगर रिजेक्ट नहीं होता है, BTC भी साथ के साथ में 43,000 से ऊपर वाले लेवल को ट्राई करता हूँ, वहाँ से रिजेक्ट नहीं होता है, दोनों चीज़ें देखने को मिलती है, कॉइन 15 से ऊपर भी ट्राई कर लेगा।
तो सेकंड टारगेट आपका 16.5 रहेगा। और दूसरी चीज़, अगर रिजेक्ट हो जाता है तो जो सेकंड टारगेट है 16.5 उसके लिए वेट करना पड़ सकता है, यानी कि 4 से 6 दिन 8 दिन भी सेकंड टारगेट के लिए वेट करना पड़ सकता है। फर्स्ट टारगेट एग्जैक्टली हिट करेगा। और मैंने आपको पहले बताया कि फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट के बीच में एक रेजिस्टेंस लेवल रहता है, जहां पर फर्स्ट टारगेट को तो कॉइन हिट करेगा ही, जो हम आपको बताते हैं। सेकंड टारगेट के लिए आपको वेट करना पड़ सकता है। तो पहली चीज़, जिन्होंने हमारे प्रीवियस वीडियो को वॉच किया और उस बेसिस पर क्विक एग्जिट किया, प्रॉफिट जनरेट किया, या उस सिनारियो समझ के कहीं ना कहीं वो हेल्पफुल रहा, वीडियो में कमेंट करके यहाँ पर ज़रूर बताएं कि हाँ हमने प्रॉफिट जनरेट किया, हम प्रॉपर लेवल पर या सेफ लेवल पर एग्जिट हुए, या जल्दीबाजी में बाई करना चाहते थे लेकिन आपके वीडियो देखकर हमने बाई नहीं किया, एंट्री नहीं ली, नहीं तो पता चले कि 15 पर बाई कर लेते। जो भी जिस भी टाइप से आपके लिए हेल्पफुल रहा हो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। दूसरा, मैंने आपको सपोर्ट बताया था कि यहाँ पर 12.3 यूएसडी वाला इस कॉइन को डेली के अंदर सपोर्ट एरिया है, तो हमें उससे ऊपर इस कॉइन की डेली क्लोजिंग देखने को मिली है 13.3 पर, यानी 12.3 यूएसडी को ये कॉइन मेंटेन किए हुए हैं। अब दूसरा वीकली के अंदर अगर बात करें तो वीकली में इस कॉइन को यहाँ पर 9.4 यूएसडी वाला नीचे सपोर्ट एरिया था यहाँ पर, और उसके बाद अभी इस कॉइन को 12 यूएसडी वाला यहाँ रेजिस्टेंस एरिया था, लेकिन 12 यूएसडी से ऊपर इस कॉइन ने वीकली क्लोजिंग की है। तो 12 यूएसडी से ऊपर वाला लेवल जो 12 यूएसडी वाला इस कॉइन को वीकली में सपोर्ट एरिया है और डेली के अंदर 12.3। तो अब इसकी प्राइस जो है, मैंने आपको बताया था कि 15 से अगर रिजेक्ट होता भी है 15.3, 15.5 से, तो इसका स्टेबिलिटी लेवल जो है वो 12 यूएसडी से ऊपर ऊपर वाला ही रहेगा। जहां इस कॉइन ने अभी रिसेंटली जिस टाइप से इस लेवल पर स्टेबिलिटी मेंटेन की, जैसे यहाँ से इस कॉइन ने मूव किया था 12.3 12 यूएसडी से रिजेक्ट हुआ था, इस टाइप से फिर यहाँ इसका स्टेबिलिटी लेवल था 9 यूएसडी वाला लेवल 9.4 इसको सपोर्ट एरिया था वीकली के अंदर और 9 यूएसडी डेली के अंदर इसको मेंटेन किया था। इसी टाइप से अब इसका स्टेबिलिटी लेवल जो है वो 12 यूएसडी से ऊपर ऊपर वाला रहेगा, जहाँ पर 12.2, 13 यूएसडी, 13.5 इस टाइप से यहाँ स्टेबिलिटी मेंटेन करेगा। और फिर जितने टाइम में भी वापस बीटीसी में थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन होता है, मूवमेंट होता है या बाउंस बैक होता है, उस टाइप से ये कॉइन भी वापस मूव करेगा। और शॉर्ट टर्म में मैंने आपको टारगेट बताए थे 18 से लेकर 20 यूएसडी वाला लेवल, जहां पर ये कॉइन जनवरी के मिड तक 20 या 30 जनवरी तक 18 से लेकर 20 को ट्राई कर लेगा। ये मैक्सिमम टाइम फ्रेम है। जो टाइम फ्रेम मैं आपको बताता हूँ वो 20 से लेकर 30 जनवरी तक का, यानी कि उससे पहले पहले 4 दिन में भी हिट कर सकता है। जैसे मैंने आपको क्विक टारगेट्स के लिए बताया था कि जो 4-5 दिन वेट कर सकते हैं उनके लिए टारगेट रहेगा। तो आपने वेट किया, अब एक दिन में भी हिट कर सकता है, दो दिन में भी, लेकिन 4-5 दिन के अंदर अंदर हिट कर देगा। तो आपके टारगेट सेट हुए क्विक टारगेट शॉर्ट टर्म में 18 से लेकर 20 यूएसडी वाला टारगेट। मैंने दूसरी चीज़ आपको बताई थी कि जैसे ही ये कॉइन वीकली क्लोजिंग इसकी 12 यूएसडी से ऊपर होगी तो 18 से लेकर 20 का जो टारगेट है वो क्लियर हो जाएगा, यानी प्राइस वहाँ जाएगी जाएगी, क्योंकि स्टेबिलिटी भी इस लेवल से ऊपर ऊपर ही ये कॉइन मेंटेन करेगा, 12 से ऊपर ऊपर ही।
अभी टारगेट्स क्या रहेंगे? देखिए, जिनको क्विक टारगेट जिनके लिए बताए थे वो एग्जिट हुए होंगे, जो नहीं हुए हैं उनके लिए भी वापस से कॉइन वापस यहाँ से इस लेवल से मूव करेगा, जिसमें नॉर्मली फ्लक्चुएट जो है वो 14 यूएसडी तक करेगा और फिर वापस डाउन होगा। तो जो क्विक एग्जिट होना चाहते हैं, जिन्होंने कल एग्जिट नहीं किया अभी एग्जिट होना चाहते हैं, वो 13.9 और 15 इन दो लेवल पर एग्जिट हो सकते हैं, जहां पर 13.9 से वापस ये कॉइन रिजेक्ट हो जाएगा, नहीं होता है तो 15 तक ट्राई कर लेगा। तो फर्स्ट टारगेट 13.9 और सेकंड 15 रहेगा। दूसरा ड्रॉप होगा तो 12 के अराउंड में प्राइस आ जाएगी। और एंट्री की अगर बात करें, जिन्होंने प्रीवियसली एंट्री नहीं ली थी, एंट्री मिस की है, तो अभी एंट्री जल्दीबाजी में नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ पर 12 के अराउंड प्राइस आती है और 11.5 तक भी आ सकती है। स्टेबिलिटी मेंटेन करेगा 12 के अराउंड ही, लेकिन डेली के अंदर ये कॉइन डाउन हो गया, फिर वापस मूव कर गया, फ्लक्चुएशन देखने को मिली बीटीसी के अंदर, जिसमें 12.2 पर प्राइस आ गई। इस टाइप की सिचुएशन रहेगी, तो आपको जल्दीबाजी नहीं करनी है एंट्री लेने में, बाय करने में। जैसे ही कंफर्मेशन होती है, एक सेफ लेवल रहेगा कि प्राइस 12 के ऊपर ऊपर रहेगी, 12 के अराउंड या एटीन इलेवन पॉइंट फाइव तक, 11.8 तक भी आने के चांसेस रहेंगे, तो उस लेवल पर आपको एंट्री सजेस्ट करेंगे वीडियो के अंदर। तो एंट्री लेने में आपको जल्दीबाजी नहीं करनी, क्विक टारगेट ये रहेंगे, और जो थोड़ा वेट कर सकते हैं वो 18 से लेकर 20 का टारगेट रखेंगे। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level, signal share की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.